चीन और पाकिस्तान जैसे दुसमनों से घीरे भारत की सरकार सुरक्सा के मोर्चे पर कोई चांस नहीं लेना चाहती इसी कारण भारतिय वे ज्यानिकों की मदद से एक बेहद अचूक जुगार निकाला गया है इस जुगार की मदद से भारतिय वाई सेना को पाचवी पीड ही जैसे एडवांस लड़ा की मान जल्द से जल्द मिल जाएंगे जो कई माइनों में अपने सबसे आधुनिक विमान राफाईल से भी बहतर होंगे साथी इस जुगार तकनीक के वज़े से पुराने पड़े लड़ा को युमान बहत एडवांस हो जाएंगे भारत सरकार की इस योजना और भारतिय विज्यानिकों के इस जुगार को देखकर दोनों पुरोसी दुसमन देशों के फाइटर जेट बाब बाब करने लगेंगे तो आज हम इस वीडियो में भारतिय विज्यानिकों के इसी माया वी जुगार के बारे में जानेंगे वीडियो के अंत तक बने रहें लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले हमारे मेहनती विग्यानिकों के सम्मान में वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें जय हिंद लिखना हमारे देश के लिए सम्मान की बात है दोस्तो भारा सरकार इस जुगार तकनीक पर एक दो नहीं बलके पूरे 63,000 करोड रुपे खर्च करने जा रही है इसके लिए पूरी योजना तयार भी हो चुकी है अब केवल परधान मंत्री नरेंदर मोधी के नितरित वाली सुरक्सा मामलों की कैबिनेट कमीटी को इसके मुझूरी देनी बाकी है दरसल ये पूरी कहानी है रूसी लड़ा को इमान सुखोई 30MKI को बेहद आधोनिक देसी तकनीक से लैस करने की आपको तो पता ही है कि आज हमारी खुद की तकनीक एतनी एडवान्स हो चुकी है कि हम युद्ध को जीतने वाली ऐसी ऐसी घातक वेपन सिस्टम बना सकते हैं जो दूसरे देश के पास मौझूद भी न हो इन विमानों में देसी तकनीक जोड़े जाने से ये दुनिया के कुछ चुनिंदा सबसे खतरनाक विमानों की स्रेनी में सामिल हो जाएंगे इनके फीचर अधिकतम मामलों में पौची पीडी के लड़ाक विमान जैसे ही हो जाएंगे टाइमस आफ इंडिया की एक रिपोर्ड को मताबिक रक्सा मंत्राले ने इस संबंद में ड्राफ्ट नोट तयार कर लिया है इसके तहट पहले चरन में 84 सुखोई विमानों को अपग्रेड किया जाएगा इस अपग्रेडेशन में 63,000 करोड रुपे खर्च होंगे इस अपग्रेडेशन में डिजाइन, फीचर और टेकनलोजी पर काम किया जाएगा अपग्रेडेशन के बाद ये विमान समता के मामले में 55PD के विमान बन जाएगे हाला कि इसमें 55PD के विमानों की अश्टिल्थ टेकनलोजी मौजूद नहीं होगी लेकिन सबसे सांदार बात ये है कि हमारे विज्ञानिक अब इसके मैंड और अनमैंड वर्जन तयार करेंगे यानि इसको पाइलेट के दोरा भी उड़ाया जा सकता है और पाइलेट लेस भी अब अगर मान लीजे कि हमारे भारती वाई उसेना के पास एक ऐसा टार्गेट है जिसको किसी भी हाल में धोस्त करना ही है जिसको किसी भी हाल में नस्तनाबूद करना ही है तो ऐसी सिचिवेशन में हमारा सुखोई 30M का अनमैंड वर्जन काम आ सकता है क्योंकि जब ये ऑपरेशन में जाएगा अपनी टार्गेट की ओर बढ़ेगा तब अगर ये अपने टार्गेट को धोस्त करने के बाद दुसमंद वारा मार भी गिरा दिया जाता है तब भी भारती वाई उसेना का कोई खास नुकसान नहीं होगा क्योंकि एक तो इसमें भारत का में मकसद था टार्गेट को धोस्त करना जो कि इस फाइटर जेट निक कर दिया दोस्तों इसकी मारक समता को चूग बनाने के लिए इसमें ए आई और डाटा का जबर्दस्त इस्तमाल किया जाएगा ऐसा होने के बाद ये सुखोई उमान दोजर पच्पन तक भारत भायु सेना की सेवा कर सकेनगे, आपको बता दो कि भारत भायु सेना लडाकว यमानों की कमी से जूज रही है, उसके पास केवल 30 स्क्वाडन है जबकि चीन और पाकिस्तान दोनों से संभावित खत्रों को देखते हुए, कम से कम 42 स्क्वाडन की जरूरत यानि अभी हमारी Y Yun Center के पास 12 squadron की कमी है 12 से 18 को गुना करें तो result आता है 216 यानि अभी हमारी Y Yun Center के पास 216 खुयानों की कमी है ध्यान देने वाली बात यह है कि 84 double engine सुखोई जेट को को हिंदुसतान ऐरोनौतिक्स लिमिटेड यानि HAL अबग्रेड करेगी इसमें 15 साल का समय लग जाएगा कैबिनेट कमिटी के मंजूरी मिलने के बाद इन विमानों को अपग्रेड करने के लिए डेवलपमेंट वर्क में ही 7 साल लग जाएगे मौजूदा वक्त में भारती वायुसेना के पास 269 सुखोई लड़ा को विमान है इसमें से अधिक्तर का निर्मान रूस के साथ लाइसेंस ट्रांसफर डिल के तहट HL ने ही किया है इन विमान में बहद अड़वान्स रडार सिस्टम विरपच को इंस्टोल किया जाएगा इससे सुखोई की डिटेक्शन रेंज यानि चीजों को देखने की समता देड़ से दूग ना बढ़ जाएगे इसमें लंबी दूरी की मिसाइले है जैसे अस्तरा 3 को भी तैनाद किया जाएगा इससे ये हवा से साड़े 300 किलमीटर की दूरी पर टार्गेट को धोस्त कर सकेगा कोल मिलाकर इन विमानों में 55 सिस्टम को अपग्रेड किया जाएगा 55 सिस्टम दोस्तों गोर कीजेगा अभी हाली में एक रिपोर्ट निकल कर आई थी ये रिपोर्ट थी ब्रिटेन के ठिंक टैंक कमपनी रूसी की इस रिपोर्ट में ये कहा गया था कि भारत और चीन का युद्ध 2025 से 2030 के बीच हो सकता है लेकिन सबसे चौकाने वाली बात ये थी कि इसमें ये भी कहा गया था कि भारत और चीन के युद्ध P.O.K. को लेकर भी हो सकती है लेकिन ध्यान देने वाली बात ये है कि P.O.K. है पाकिस्तान के कबजे में ऐसे में P.O.K. को लेकर चीन के साथ हमारा युद्ध कैसे हो सकता है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि P.O.K. में चीन ने अर्बो डॉलर को इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और इसी इन्वेस्टमेंट को बचाने के लिए वो पाकिस्तान के साथ हा सकता है और ये बात हमारे जो डिफेंस एक्सपर्ट हैं वो भी बहुत अच्छे से जानते हैं इसलिए हमारे विज्ञानिक, हमारे जितने भी घातक वेपन सिस्टम चाहे वो फाइटर जेट हो चाहे मिजाइल सिस्टम हो चाहे वो परमाणू वोर हेड हो इन्हें पहले से जादा घातक बनाने में लग चुके हैं तो दोस्तो हमारे विज्ञानिकों की होसले की अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करते हुए कॉमेंट बॉक्स में जेहिंद लिखना तो बनता है साथ ही आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी कर लें ताकि हमारे आने वाली वीडियो को आप मिस ना कर सकें मिलते हैं अगले वीडियो में जेहिंद जेभारत